आप सब अच्छे से होंगे बढ़िया से होंगे फ्रंस ये वीक बहुत जादा इंपोर्टेंट है इसलिए बहुत जादा मैनत कर रहे हम हो सकते तो टेलीग्राम पे भी आप हमारा अगर जॉइन करके रखोगे तो ट्रेड अगर मिलेगा तो हम बताएंगे कि ट्रेड मिला भ बाए जाएगी तो आप देखोंगे मार्केट सेलिंग में आ रही है इसको हम अनेक्सपेक्टीड मूज बोलते हैं जो आपने एक्सपेक्टीड कर रहे थे गोल्ड में आपको ऐसे मूद देखने को मिलेंगे अब फ्रेंट्स इनके लिए करना क्या है करना कुछ नहीं एनल बिस्ट और भूर है को रहा है फोरोवर में भी अभी बैरिश है अब आप देख रहे हों कि और टोटली बैरीश मिनिट में बिट अगर आप यहां पर देखोगो पांच मिनिट में तो अभी थोड़ा बैरिश यहां से स्टार्ट हो गया है फbild anymore साजका अगरम डेजी पर ज है जो नहीं करपातेजों किसी नेक्स वीडियो में डिसकस्ट करेंगे आज का फ्रण भेरिश एह दिहान से फ्रेंस देखिए दिहान से सुनिए आज आपने जो भी ट्रेड ले लेने है वह अपने सेल साइड के ट्रेड लेने कुण से ready आपने sell side की तरफ trade जाना है, buy side की तरफ आपने आज नहीं जाना है, आज का क्योंकि जो भी market analysis है, जो मैं बात करूं अगर आपको बताऊं, जो भी आज का daily buy से वो sell side की तरफ है, दिहान से देखें के friends, ये level दिहान से देखो, यहां पर day में जाके friends, मैं सीधा directly कर देता हूं, day में, day में previous day की candles पर अगर हम mark करें, अभी friends 50% के उपर ये एक level आता है, यहां पर, अब मैं इसको थोड़ा remove कर देता हूं, ताकि आप दिहान से देख पाओगे friends, आपने कहां से buying और कहां से आपने selling आज करनी है, इस चीज़ का बहुत ज़्यादा दिहान रहे, friends देखो, 50 50% अगर हम देखें, तो 50% ये हमारा आ रहा है, एक level, एक first आपने selling जो करना है, वो 38 अगर ये liquidity खा लेता है, या तो यहां से, या तो ये liquidity खा कि अगर नीचे आता है, और यहां पर retest देता है, तो यहां से आपने अपनी selling बिठानी है, एक 50% पर जाके, अगर आपको ऐसे क करके, और ऐसे करके reversal मिला, second trade आप यहां से लगाओगे, third trade जो भी हमारा day की liquidity, अगर market day की liquidity खाने जाती है, फिर नीचे आती है, और यहां पर retest देती है, तो यहां से आपने selling बिठाना है, अगर यहां पर मिला friends, तो target आप ये रख लेना, और जैसे market नीचे आ जाए, तो ब जैसे market नीचे आता है, तो SL आपने फिर zero रखना है, और target आपने ये low रखना है, और फिर आप steps wise, for example कैसे, ध्यान से देखो, ऐसे करके market चलता है, अगर market मान के चलो, इधर दूसरा high अपना एक, ये high था पहले, फिर ये बना रही अभी नीचे के लिए, friends, यहां से जैसे य ये बन जाता है, तो आपने अपना जो आपका SL यहां पे होगा, वो SL शिफ्ट करके आपने यहां पे कर देना अब अपना SL, जैसे ही ये आपको high दिखे कोई भी, यहां पे higher low जो भी दिख रहा है आपको, आपने यहां से अपना SL शिफ्ट करके फिर यहां पे कर देना है, दिहान से friends ये देखना और friends ये तीन moment रहेंगे आज आज आपके selling के बाकि friends dxy में अगर हम देखें तो dxy का अगर हम देखें तो dxy तो gap up भी बहुत ज़दा दिया अब friends देखो मैंने आपको एक चीज़ बताया था dxy और gold दोनु sam side मुग करते हैं अगर आप देखोगे आज का अगर आप gap देखोगे देखो gold ने भी sam नीचे sell दिया है यहां पे भी इसने sell side का जो है वो gap up दिया है reason क्या है reason इतने gap up भी आपने नहीं देखेंगे मैं आपको पहले क्यों बता रहा हूँ नीज में मैंने एक वीडियो डाली उसमें मैंने बताया कि यह week बहुत जादा important है इस week बहुत जादा sell और account उडने वाले हैं gold भी same चलेगा dxy भी same चलेगा हो सकता है दोनु sam side जाएं आपने confusion नहीं होना है gold को देखे dxy को sell नहीं करना है dxy को देखे gold को sell नहीं करना है proper logic analysis के साथ आपने इस बार trade करना है अब देखो आपके सामने ही देखो दौनू cell side में दौनू नीचे जा रहे हैं देखो गोल्ड पी नीचे जा रहा है यहाँ पे देखो जो अपना gap up द्या वो भी नीचे gap up दे रहा है और अपना dxy भी नीचे gap up दे रहा है देख रहे हो friends अब यहां पे नीचे अगर दोनों दे रहे हैं तो में दोनों साथ में जा रहे हैं दोनों नहीं gap up नीचे दिया दोनों का same move है तो इस वज़ा से मैं आपको बोलूँगा जात पर gold पे focus करो और levels पे focus करना जो जो levels मैंने बता के रखे हैं कि आपने जाना कौन सी वाली साइड है इनी level से आपने आए selling की साइड बनाना है buy side अगर entry जाएगी तो buy side जाके फसना नहीं क्योंकि आज का जो daily buys है वो sell side की तरफ है thank you friends